मसूरी में अचानक माल रूट पर एक मलवे से भरा ट्रक सडक धसने से पलड गया जिस वजह से ट्रक चालक का निधन हो गया ऐसे में ट्रक चालक का परिवार प्रसाशन से मौावजे की मांग कर रहा है माल रूट के सुधार कार के दोरान सडक धसने से ट्रक चालक की मौत होई जिसके बात मरतक के परिजनों ने लूप मिर्वान बिवाग और इस्तानी प्रशासन से मौावजे की मांग की इस मौके पर सेंक्णों की संख्या में गरामी ने मौज़ी बहा है और उन्होंने चालक के परिजनों को मौफजा देने के साथ ही परिवार की इस तरस को सरकारी नौकरी देने की पात तई इस घटना पर उबजलादिकारी मननन कुमार ने बताया कि लोग मौज़ाग दौरा फौरी रहा देते हुए मौतक के परिजनों को पांच लाग रुपए की साहिता दी गई है और दस लाग रुपए एक मार के भीतर दी जाएंगे साथी पांच लाग रुपए की राशी अन्न विभागों दौरा भी दी जाएगी उन्होंने कहा कि यह दुखत घटना है वही लोग मौज़ाद के अडिक्शन अभी एंटा ने कहा कि मौतक के आश्चितों को जो भी संभा होगा साहिता पुदान की जाएगी पुलिस और प्रसाशन की पुरी टीम लोगों से वारता हुई और उसमें जो सहमेती मिली है कि जो पांच लाग पर दी जाएंगे और दस प्लस पांच जो है फविश में दी जाएंगे दस लाग प्रसाशन की तो वह भी उसमें अपना हिस्से दाई करेंगे और यह भी कहा गया है कि जो एक्स्ट्रा पांच लाग है अगर वो नहीं हो अपाता है तो प्रसाशन की और दूसरा उनको नोकरी देने वाला मामला था अब जिसमें विभास दौरा उसमें जो ठेकेदार है उसमें उसकी सेमती बनी है कि उनको कुछ मलब मौजा दिया जाए तो लगब 15 से 15 लाग सिके आसपास का अमाउंट है उसमें तो ठेकेदार उस पर एगरी हुआ है कि मैं उनको मौजा प्रवाइड करना से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाडली बहना योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाडली नमबर 0752700800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिश्लेशन हम करते हैं सत्यका अनवेशा तखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नियूज